हेलो दोस्तों, नमस्कार। दिन भर की बड़ी खबर बिना देरी के बताएंगे, जहां सबसे पहले बताएंगे प्रधानमंत्री मोदी जी की यात्रा से चिढ़ गए पश्चिमी देश, रशिया ने दिया करारा जवाब, कहा मोदी जी को कुछ नहीं कह सकता पश्चिमी देश। जी हां दोस्तों, तो वहीं बताएंगे चीन ने तिब्बत में दलाई लामा का जन्मदिन मनाने से रोका। दोस्तों तिब्बती सरकार भड़क उठी, कहा भारत जश्न मना रहा और हम जन्मदिन नहीं मना पा रहे। तो वहीं आपको बताएंगे फ्रांस के नए प्रधानमंत्री बनने का नाम हो गया है उजागर। सबसे पहले बताएंगे सारी जानकारियां, बस आप वीडियो के अंत तक बने रहेगा। और खबरों में आगे बढ़ने से पहले अपने देश भारत का पुरजोर समर्थन करते हैं तो इस वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके, बेल आइकन दबा के comment में जय हिंद अवश्य कहिएगा। बात करें पहली बड़ी खबर की, जहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की रूस यात्रा से चिढ़ गए पश्चिमी देश, तो रशिया ने दे दिया करारा जवाब। बता दें आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी विदेश दौरे पर जा रहे हैं, इस बीच वो रूस भी जाएंगे। PM Modi के विजिट को लेकर रशिया ने एक बयान जारी किया है, जिसमें कहा गया है कि उनके दौरे को पश्चिम एशिया की नजर से देख रहा है। रशिया ने प्रधानमंत्री मोदी जी के दौरे को बहुत अहम और पूर्ण बताया है। रशिया के बाद प्रधानमंत्री 10 जुलाई को ऑस्ट्रिया भी जाएंगे। भारत रशिया के बीच बाईसवें वार्षिक शिखर सम्मेलन के लिए राष्ट्रपति व्लादिमीर Putin ने PM Modi को निमंत्रण भेजा था। रूसी राष्ट्रपति के प्रेस सचिव ने यह भी कहा है कि पश्चिमी देश प्रधानमंत्री मोदी की आगामी यात्रा पर बहुत ही बारीकी और ईर्ष्या से नजर बनाए हुए हैं। उनकी नजदीकी निगरानी का मतलब है कि वे बहुत महत्व देते हैं और वे गलत नहीं है। इसमें बहुत महत्व देने वाली बात है। युद्ध के संबंध में भी प्रधानमंत्री मोदी जी मुखर रहे हैं। वो यूक्रेनी राष्ट्रपति से कई बार फोन पर बातचीत कर चुके हैं और वैश्विक अर्थव्यवस्था को नुकसान पहुंचाने वाले इस युद्ध को समाप्त करने की अपील कर चुके हैं। जी हां दोस्तों, तो वहीं आपको बता दें चीन ने तिब्बत में दलाई लामा का जन्मदिन मनाने से रोका, तिब्बती सरकार भड़क उठी, कहा भारत जश्न मना रहा और हम नहीं मना रहे। जी हां, निर्वासित तिब्बती सरकार के प्रवक्ता तेनजीन लक्ष्य ने खेद व्यक्त किया कि तिब्बत के अंदर रहने वाले तिब्बती चीनी सरकार द्वारा लगाए गए प्रतिबंधों के कारण दलाई लामा का जन्मदिन नहीं मना सकते। प्रवक्ता तेनजिन लक्ष्य ने इसे दुखद बताया है कि वे तिब्बत के अंदर दलाई लामा का जन्मदिन नहीं मना पा रहे हैं। उन्होंने जोर देकर कहा कि भारत में सभी तिब्बती दलाई लामा का जन्मदिन मना रहे हैं। ये बहुत दुखद बात है क्योंकि चीन को अक्सर लगता था कि दलाई लामा एक खतरा है, लेकिन दलाई लामा ने अपने पूरे जीवन में करुणा, प्रेम, मित्रता की बात की और हमेशा एक बेहतर इंसान बनने की कामना की। तिब्बती लोगों में ग्यालवा रिनपोछे के नाम से जाने जाने वाले चौदहवें दलाई लामा वर्तमान दलाई लामा है, जो तिब्बत के सर्वोच्च आध्यात्मिक नेता और प्रमुख भी हैं। जी हाँ दोस्तों, ऐसे में उन्होंने कहा कि तिब्बत के अंदर रहने वाले तिब्बती प्रतिबंधों के कारण जश्न नहीं मना सकते, लेकिन भारत में सभी तिब्बती जश्न मना रहे हैं। तो वहीं बता दें jammu kashmir से बड़ी खबर, लश्कर ए तैयबा और हिजबुल से जुड़ा खूंखार आतंकवादी हुआ गिरफ्तार, दो साल से था ये फरार। जी हाँ, pakistan स्थित आतंकवादी संगठन लश्कर ए तैयबा और हिजबुल मुजाहिदीन से जुड़े एक खूंखार आतंकी को राष्ट्रीय जांच एजेंसी ने गिरफ्तार कर लिया है। बताया जा रहा है कि आतंकी jammu kashmir के एक नार्को आतंकवादी गठजोड़ मामले में एक प्रमुख आरोपी था, करीब दो साल से फरार था, जिसकी गिरफ्तारी पर इनाम भी घोषित था। जी एनआईए की ओर से जारी एक आधिकारिक बयान में कहा है कि jammu kashmir के कुपवाड़ा ज़िले का निवासी सैयद सलीम जहांगीर अंद्राबी उर्फ़ सलीम अंद्राबी जून 2020 से फरार था। जी हाँ, बाद में इस मामले में एनडीपीएस अधिनियम, आईपीसी और यूएपी अधिनियम की विभिन्न धाराओं के तहत उसके खिलाफ आरोप पत्र दाखिल किया गया था। उसकी गिरफ्तारी नार्को आतंकवादी गठजोड़ को नष्ट करने और सीमा पार स्थिति आतंकवादी संगठनों द्वारा भारत में बनाए गए पारिस्थितिक तंत्र को खत्म करने के एनआईए के प्रयासों में एक बहुत बड़ी सफलता है। दोस्तों, ऐसे में अपने इंडियन आर्मी को आप लोग thank you ज़रूर कहिएगा ताकि उनको भी महसूस हो सके कि अगर हम भारत के लिए अपना जीवन भी दांव पर लगा रहे हैं तो भारतीय समझ रहे हैं उस चीज़ को। तो वहीं दोस्तों आपको बता दें, राहुल गांधी आज मणिपुर का दौरा करेंगे। सुरक्षा के कड़े इंतज़ाम, हिंसा पीड़ितों से कर सकते हैं मुलाकात। जी हाँ, कांग्रेस नेता राहुल गांधी सोमवार यानी आज मणिपुर का दौरा करने वाले हैं। उनके दौरे से पहले मणिपुर के जीरीबाम ज़िले में सुरक्षा व्यवस्था को बढ़ा दी गई है और ड्रोन के ज़रिए फोटोग्राफी पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। अधिकारियों ने यह जानकारी दी। जीरीबाम जिला मजिस्ट्रेट द्वारा रविवार को जारी एक अधिसूचना में कहा गया है कि सुरक्षा उपायों को बढ़ाते हुए ड्रोन, गुब्बारे या किसी अन्य माध्यम से हवाई फोटोग्राफी या वीडियोग्राफी पर सख्त प्रतिबंध लगाया गया है। जी हाँ, कांग्रेस के एक नेता ने कहा है कि राहुल गांधी ने मणिपुर का दौरा करने का फैसला किया है, जहाँ शांति ज़रूरी है। हम आभारी हैं कि उन्होंने loksabha में नेता प्रतिपक्ष चुने जाने के बाद प्रदेश का दौरा करने का फैसला किया। तो वहीं बता दें, 28 साल के जॉर्डन बार्डेला बन सकते हैं फ्रांस के प्रधानमंत्री। धाकड़ विरोधियों को पस्त करने का है मद्दा। बता दें, फ्रांस में सरकार बनाने की ज़ोर आजमाइश चल रही है। इस रेस में जॉर्डन बार्डेला के नाम की खूब ज़्यादा चर्चा हो रही है। 28 साल के नेता जॉर्डन बार्डेला ने फ्रांस में दक्षिणपंथी नेशनल रैली को सबसे मज़बूत करने में पूरा दमखम लगा दिया। जानकारों की माने तो अब वो देश के सबसे युवा प्रधानमंत्री बन सकते हैं। फ्रांस में विधायी चुनावों के प्रथम चरण में मतदाताओं ने मरीन ले पेन की नेशनल रैली को मज़बूत बढ़त दिला दी। अब बार्डेला ने सात जुलाई को निर्णायक चरण में अपनी पार्टी को पूर्ण बहुमत दिलाने के लिए समर्थकों को एकजुट करना शुरू कर दिया है। दोस्तों, तो वहीं आपको बता दें, श्रीलंका ने कर दिया भारत के साथ बड़ा खेला। सरकार के इस फैसले ने बढ़ा दी टेंशन। जी हाँ, श्रीलंका ने विदेशी अनुसंधान जहाजों के आगमन पर अगले साल से प्रतिबंध हटाने का निर्णय लिया है। जापान की मीडिया में आई खबर से यह जानकारी मिली। जी हाँ, उच्च प्रौद्योगिकी वाले चीनी जासूसी जहाजों द्वारा श्रीलंकाई बंदरगाह पर लंगर डालने संबंधित बार बार के अनुरोध के बाद जताई गई सुरक्षा चिंताओं के बाद ये प्रतिबंध लगाया गया था। जी हाँ, प्रतिबंध हटाने के निर्णय की जानकारी श्रीलंका के विदेश मंत्री अली साबरी ने एनएचके वर्ल्ड जापान को दी है। जी हाँ, हिंद महासागर में चीनी अनुसंधान जहाजों की बढ़ती आवाजाही पर नई दिल्ली ने चिंता व्यक्त करते हुए इनके जासूसी जहाज़ होने का अंदेशा जताया था और कोलंबो से आग्रह किया था कि वो ऐसे जहाजों को अपने बंदरगाहों पर न आने दे। जी हाँ, भारत द्वारा चिंता जताई जाने के बाद श्रीलंका ने जनवरी में अपने बंदरगाह पर विदेशी अनुसंधान जहाजों के लंगर डालने पर प्रतिबंध लगा दिया था, लेकिन अब उस प्रतिबंध को दोस्तों अगले साल से श्रीलंका हटाने वाला है, यानी कि फिर अगले साल से चीन की जासूसी शुरू हो जाएगी भारत को लेकर। इस पर आपकी क्या राय है दोस्तों? आखिर क्या बात पुरानी हो गई तो श्रीलंका भी भारत की मदद को भूल गया क्या, जो ऐसा फैसला लेने वाला है? साथ ही साथ आपको बता दें, बांग्लादेश के मंत्री ने कहा भारत एक राजनीतिक मित्र है, चीन विकास हासिल करने में हमारा मित्र है। जी हां, बांग्लादेश सरकार के एक प्रमुख सदस्य ने अपने देश की संतुलित कूटनीति का सारांश प्रस्तुत करते हुए कहा कि भारत बांग्लादेश का समय परीक्षित राजनीतिक मित्र है और चीन बांग्लादेश के विकास लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए आवश्यक मित्र है। ढाका में आयोजित एक कार्यक्रम को संबोधित करते हुए जो प्रधानमंत्री शेख हसीना की 8 जुलाई से शुरू होने वाली चार दिवसीय चीन यात्रा की प्रस्तावना के रूप में आयोजित किया गया था, परिवहन और सड़क मंत्री और सत्तारूढ़ आवामी लीग के शक्तिशाली महासचिव ओबैदुल कादर ने कहा कि हसीना के आलोचक इस तथ्य को पचा नहीं पा रहे हैं कि उनके शासन में बांग्लादेश ने चीन और भारत की मदद से प्रमुख विकास परियोजनाओं को पूरा किया है। उन्होंने 2015 के भूमि सीमा समझौते के पूरा होने की ओर इशारा करते हुए भारत की प्रशंसा भी की। दोस्तों तो वहीं आपको बता दें, चीन के कर्ज तले तबाह हुआ पड़ोसी देश, भीख मांगने की आई नौबत। जी हाँ, pakistan या श्रीलंका की हम बात नहीं कर रहे, बता दें चीन का एक और पड़ोसी देश कर्ज के भारी भरकम बोझ से करा रहा है। नौबत यहाँ तक आ गई है कि यह देश अब डिफॉल्ट होने जा रहा है। इस देश के डिफॉल्ट होने की दहलीज पर पहुंचने का एकमात्र कारण चीन का कर्ज है। चीन ने इस देश को भारी मात्रा में कर्ज दिया है। अब ये देश चीन के अलावा बाकी दुनिया के लिए गए कर्ज को लौटाने में सक्षम नहीं है और ऋण पुनर्गठन की मांग कर रहा है। हालांकि चीन ने पहले की तरह अपना पल्ला झाड़ लिया है और कह रहा है कि वो मदद के लिए तैयार है। इससे पहले चीनी कर्ज से श्रीलंका डिफॉल्ट हो चुका है और pakistan उस दहलीज पर पहुंचकर बार बार खुद को बचा रहा है। जी हाँ दोस्तों, चीनी कर्ज से तबाह होने वाले इस देश का नाम लाओस है। लाओस चीन का पड़ोसी देश है। पिछले साल ही चीन ने लाओस तक रेल लाइन का उद्घाटन किया था। अब लाओस अपने चीन प्रेम की सजा भुगत रहा है। जी हाँ, इतिहास गवाह है, जिस जिसका भी हाथ मदद के तौर पर China ने थामा उसका हाल कर दिया फटा पजामा। जी हाँ दोस्तों, ऐसे में आपकी इस पर क्या राय है बताइएगा जरूर। चीन के साथ दोस्ती वाकई में दुश्मनी से ज्यादा खतरनाक है, मानते नहीं इस बात को दोस्तों, बताना मत भूलिएगा आप लोग। तो वहीं बता दें, बाइडन का गुस्सा फूटा, कहा भगवान नीचे आकर कहे तो जिद छोड़ दूंगा, अब दोस्त ही उठा रहे हैं बाइडन को लेकर सवाल। दरअसल अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव को लेकर जैसे जैसे समय नजदीक आ रहा है, राजनीतिक बयानबाजी चरम पर पहुंचने लगी है। एक तरफ रिपब्लिक उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप सातवें आसमान पर है और अपनी जीत के दावे कर रहे हैं। उनके समर्थक भी हालिया डिबेट में ट्रंप के Joe Biden पर भारी पड़ने के बाद उनकी जीत के सपने देख रहे हैं। तो दूसरी तरफ बाइडन को लेकर डेमोक्रेटिक पार्टी में ही दो फाड़ हो गया है। पार्टी के कई नेता मांग कर रहे हैं कि बाइडन को राष्ट्रपति पद की उम्मीदवारी से अपना नाम वापस ले लेना चाहिए। बाइडन की बढ़ती उम्र और डिबेट में जो सो जाने की घटना वाले वीडियो ने उनकी मुश्किलें बढ़ा दी हैं। इसके उलट बाइडन खुद को पूरी तरह फिट बता रहे हैं। उनका कहना है कि अब केवल सर्वशक्तिमान भगवान जी ही नीचे आकर कहे तो चुनाव न लड़ने की जिद छोड़ सकता हूँ। जी हाँ, यानी कि वो इंसानों की बात नहीं मानेंगे। द गार्डियन की रिपोर्ट के अनुसार अमेरिकी राष्ट्रपति बाइडन ने बयान दिया है कि उनका लक्ष्य अपने रिपब्लिकन प्रतिद्वंदी और पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप को हराना है। उन्होंने कहा कि केवल सर्वशक्तिमान भगवान ही उन्हें राष्ट्रपति की दौड़ से हटने के लिए मना सकते हैं। तो दोस्तों आपको ये भी बता दें कि अगर बाइडन चुनावी रेस में नहीं रहेंगे तो जल्द ही कमाला हैरिस को राष्ट्रपति पद के चुनाव के लिए उम्मीदवारी दे दी जाएगी। जी हाँ दोस्तों, हवाई के गवर्नर ने यह सबसे बड़ा खुलासा, सबसे बड़ा दावा किया है। बता दें, ग्रीन ने द एसोसिएटेड प्रेस से कहा कि उनका मानना है कि यदि बाइडन चुनावी दौड़ में शामिल न होने का फैसला करते हैं, यानी कि बाहर होने का फैसला करते हैं, तो वो चुनाव में डेमोक्रेटिक पार्टी के उम्मीदवार के तौर पर अपने स्थान पर उपराष्ट्रपति कमाला हैरिस को नामित करेंगे। साथ ही साथ आपको बता दें, अब क्या करेंगे ऋषि सुनक, फिर जाएंगे क्या अमेरिका, या फिर बता दें ब्रिटेन में हुए आम चुनाव में कंजर्वेटिव पार्टी के ऋषि सुनक की करारी हार हुई। उनकी इस हार के बाद अब ये चर्चा तेज हो गई है कि ऋषि सुनक अब आगे क्या करेंगे। सही मायने में ये चर्चा तब से ही तेज हो गई थी जब ये पता चला था कि ऋषि सुनक के पास अमेरिका का ग्रीन कार्ड है। जब इस मामले को लेकर विवाद बढ़ा तो ऋषि सुनक ने साफ किया है कि जब वो अमेरिका में चांसलर थे तभी उन्होंने ग्रीन कार्ड लौटा दिया था। ग्रीन कार्ड दूसरे देशों से आने वाले लोगों को अमेरिका में काम करने की अनुमति देता है। इसकी मदद से इंसान बिना अमेरिकी नागरिकता के लिए यहाँ काम कर सकता है और यहाँ रह सकता है। ब्रिटेन सरकार में मंत्री रहते हुए कई बार ऋषि सुनक को इसको लेकर आलोचनाओं का सामना करना पड़ा है। दोस्तों तो वहीं बता दें, चीन के गुलाम मुइजू अपने ही देश में घिरे। जी हां, संसद में पहुंचा मामला। आखिर क्या है राष्ट्रपति का कारनामा, आपको बता दें मालदीव के चीन परस्त राष्ट्रपति मोहम्मद मुइजू अपने ही देश में घिर गए हैं। मुइजू ने राष्ट्रपति बनने के बाद राजनीतिक पदों पर और नियुक्तियां रोकने का किया गया अपना ही वादा तोड़ दिया है। पांच फरवरी को अपने पहले राष्ट्रपति संबोधन में मुइजू ने कहा था कि देश में राजनीतिक पदों में वृद्धि नहीं की जाएगी। उन्होंने तब कहा था कि सरकारी खर्च को कम करने के लिए उनकी सरकार ने राजनीतिक पदों पर और नियुक्तियां न करने का फैसला किया है। मालदीव के मीडिया पोर्टल अधादु के अनुसार मोहम्मद मुइजू के वादे के बाद भी उनकी सरकार में जमकर राजनीतिक नियुक्तियां की गई हैं। दोस्तों तो वहीं बता दें, अमेरिका ने ईरान के राष्ट्रपति चुनाव पर उठा दी उंगली, कहा यह स्वतंत्र या निष्पक्ष नहीं था। जी हां, अमेरिका ने ईरान के राष्ट्रपति चुनाव की आलोचना करते हुए शनिवार को कहा कि ये ना तो स्वतंत्र था और ना ही निष्पक्ष। अमेरिका ने यह भी कहा कि इस चुनाव के बाद मानवाधिकारों पर इस्लामी गणराज्य के रुख में कोई बदलाव नहीं आएगा। अमेरिकी विदेश विभाग के प्रवक्ता मैथ्यू मिलर ने एक सवाल पर कहा कि वो तेहरान के साथ कूटनीति का प्रयोग तब जारी रखेगा जब ये अमेरिकी हितों को आगे बढ़ाएगा। उन्होंने कहा कि ईरान में चुनाव स्वतंत्र या निष्पक्ष नहीं थे। परिणाम स्वरूप ईरान के एक महत्वपूर्ण हिस्से ने चुनाव में भाग न लेने का फैसला किया। प्रवक्ता ने कहा कि हमें कोई उम्मीद नहीं है कि इन चुनावों से ईरान की दिशा में मौलिक परिवर्तन आएगा या उसके नागरिकों के मानवाधिकारों के प्रति अधिक सम्मान पैदा होगा। साथ ही साथ बता दें, भारतीय पासपोर्ट धारकों के लिए बड़ी खुशखबरी की खबर दोस्तों, फिलीपींस देने जा रहा है वीजा फ्री एंट्री। जी हाँ, बस पूरी करनी होगी ये छोटी सी शर्तें। बता दें, भारतीय पासपोर्ट धारकों के लिए फिलीपींस घूमना आसान होने वाला है। ये दक्षिण पूर्वी एशियाई देश भारतीय पर्यटकों के लिए अपने वीजा नियमों में बड़ी छूट देने जा रहा है। राष्ट्रपति फर्डिनेंड मार्कोस जूनियर ने ई वीजा प्रक्रिया शुरू कर दी है, जिसके तहत भारतीय पर्यटकों को वीजा फ्री एंट्री की शर्तों को बताया गया है, जिसके चलते यहाँ की यात्रा करना आसान हो गया है। पर्यटन और सांस्कृतिक आदान प्रदान को बढ़ावा देने के लिए शुरू की गई इस पहल के तहत भारतीय नागरिक विशिष्ट शर्तों के साथ फिलीपींस में वीजा मुक्त प्रवेश का मजा ले सकते हैं। साथ ही साथ बता दें, इमरान खान अराजकता फैलाने के लिए जेल में रच रहे हैं साजिश, पीएम शरीफ के सलाहकार का दावा। बता दें, pakistan के प्रधानमंत्री Shehbaz शरीफ के राजनीतिक और सार्वजनिक मामलों के सलाहकार राणा सनाउल्लाह ने दावा किया है कि जेल में बंद पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान एक और राजनीतिक अराजकता पैदा करने के लिए जेल के अंदर साजिश रच रहे हैं। जियो न्यूज के कार्यक्रम नया pakistan में पूर्व गृह मंत्री सनाउल्लाह ने कहा कि pakistan तहरीक इंसाफ पार्टी के इकहत्तर वर्षीय संस्थापक इमरान खान को अदालत ने उच्च सुरक्षा वाली अदियाला जेल में राजनीतिक बैठकें करने की अनुमति नहीं दी। इमरान खान के खिलाफ 200 से अधिक मामले दर्ज है और उनसे उनमें से कुछ में वो दोषी पाए गए हैं। वो पिछले साल अगस्त से जेल में बंद है। सनाउल्लाह ने दावा किया है कि पीटीआई संस्थापक को जेल में बैठकर अराजकता पैदा करने की ऐसी योजना बनाने की अनुमति नहीं दी गई है। उन्होंने दावा किया है कि संबंधित अधिकारियों के पास उपलब्ध साक्ष्य जेल में चल रही ऐसी योजना के दावों को पुख्ता करते हैं। तो वहीं दोस्तों आपको बड़ी खबर बता दें, जहां नेपाल में प्राकृतिक आपदाओं में एक महीने में बासठ लोगों की मौत, पीएम का अधिकारियों को सतर्क रहने का निर्देश। जी हां, नेपाल में आए दिन कहीं ना कहीं प्राकृतिक आपदाओं से लोग जूझते रहे हैं। खासतौर पर मानसून के मौसम के दौरान पड़ोसी देश में स्थिति विकराल हो जाती है। इस बीच नेपाल के गृह मंत्रालय ने कुछ आंकड़े जारी किए हैं और इन आंकड़ों को जारी करते हुए क्लियर कह दिया है कि इन मौसम में अलर्ट रहें, सतर्क रहें। तो वहीं श्रीलंका में जुलाई के अंत में होगी राष्ट्रपति चुनाव की तारीखों की घोषणा शुरू हो चुकी है। इससे जुड़ी तैयारियां बता दें, श्रीलंका में राष्ट्रपति चुनाव की तैयारियां शुरू हो चुकी हैं। द्वीप राष्ट्र के चुनाव आयोग ने कहा है कि इस महीने के अंत में राष्ट्रपति चुनाव की तारीख की घोषणा की जाएगी। चुनाव आयोग के अध्यक्ष आर एम ए एल रत्नायक ने बताया कि 12 जुलाई के बाद कभी भी चुनाव की घोषणा की जा सकती है। इसके लिए चुनाव आयोग को कानूनी रूप से भी सभी शक्तियां दे दी गई हैं। दोस्तों तो वहीं आपको बता दें, jammu kashmir में एनआईए के हाथ लगी बहुत बड़ी सफलता, नार्को आतंकवाद साठगांठ मामले में मुख्य आरोपी गिरफ्तार। जी हां, केंद्रीय जांच एजेंसी एनआईए ने मादक पदार्थों के तस्करों और आतंकवादियों के बीच साठगांठ मामले में बड़ा एक्शन लिया है। एजेंसी ने रविवार को एक प्रमुख आरोपी को गिरफ्तार कर लिया। एनआईए के बयान में कहा गया है कि ये आरोपी जून से फरार था। उन्होंने बताया कि ये मामला pakistan स्थित आतंकवादी संगठन लश्कर तैयबा और हिजबुल मुजाहिदीन से जुड़ा है। बयान के अनुसार कुपवाड़ा जिले के निवासी सैयद सलीम जहांगीर अंद्राबी उर्फ सलीम अंद्राबी की गिरफ्तारी पर इनाम रखा गया था। जी हां, बयान में कहा गया है कि गिरफ्तारी के बाद अंद्राबी के खिलाफ स्वापक औषधि और मन प्रभावी पदार्थ अधिनियम आईपीसी और गैर कानूनी गतिविधियां रोकथाम अधिनियम की विभिन्न धाराओं के तहत आरोप पत्र दाखिल किया गया है। तो वहीं आपको बता दें, jammu kashmir में दुकान खोलने के लिए जमीन की तलाश की होड़ में बड़ी कंपनियां, जी हां, मुरलीधरन से लेकर एमआर तक कतार में दिखाई दी है। जी हां, महान श्रीलंकाई स्पिनर मुथैया मुरलीधरन से लेकर दुबई स्थित एमआर ग्रुप से लेकर भारत के कंधारी बेवरेजेस प्राइवेट लिमिटेड और वेलस्पन ग्रुप तक जम्मू और कश्मीर को अपने उद्यम स्थापित करने के लिए भूमि आवंटन के लिए कई तरह के खिलाड़ियों से अनुरोध प्राप्त हुए हैं, जिससे केंद्र शासित प्रदेश में एक दशमलव दो तीन लाख करोड़ रुपए से अधिक का निवेश होगा। अधिकारियों ने इसकी बड़ी जानकारी दी है। जी हाँ, तो वहीं आपको बता दें, हमास झुका, अब नेतन्याहू की बारी, पूरे इजरायल में पीएम का होने लगा विरोध। बता दें, इजरायल गाजा युद्ध के नौ महीने हो चुके हैं। इन नौ महीनों में इजरायल के लोगों का सब्र भी जवाब दे चुका है। उधर हमास ने शनिवार को गाजा में स्थायी युद्ध विराम की मांग छोड़ दी है। साथ ही अमेरिकी शांति प्रस्ताव स्वीकार कर इजरायल सरकार पर दबाव बढ़ा दिया है। जी हां, इसी के चलते अब पूरे इजरायल में लोग अपने ही प्रधानमंत्री नेतन्याहू के विरोध में लामबंद होने लगे हैं। रविवार को तो पूरे देश में ही नेतन्याहू के विरोध में नारेबाजी करते हुए लोगों ने राजमार्गों को बंद कर दिया। साथ ही पीएम नेतन्याहू से पद छोड़ने की भी मांग की है। प्रदर्शनकारी हमास द्वारा बंधक बनाए गए लोगों को वापस लाने के लिए संघर्ष विराम कर रहे हैं, संघर्ष विराम की मांग कर रहे थे। साथ ही साथ बता दें, न्योमा में एयरफील्ड सीमा पर बेहतर बुनियादी ढांचा, चीन के दांत तोड़ने की तैयारी में अपना भारत। दरअसल क्या चीन ने गलवान झड़प के बाद मौके का फायदा उठाकर पूर्वी लद्दाख में सैन्य अड्डा बना लिया है? ये सवाल कांग्रेसी अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने उठाया है। उन्होंने कहा है कि चीन पैंगोंग तसो के कब्जे में था। वहीं इस मुद्दे पर रक्षा विशेषज्ञों का कहना है कि चीन द्वारा तैयार किया गया इंफ्रास्ट्रक्चर LOC से करीब पांच किलोमीटर की दूरी पर है। वहीं बॉर्डर एरिया में भारत के अपना इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत किया है। गौरतलब है कि हाल ही में विदेश मंत्री जयशंकर जी भी बता चुके हैं कि PM Modi के प्रधानमंत्री बनने के बाद से ही चीन से सटी सीमा पर बुनियादी ढांचे के निर्माण के लिए भारत के बजट में वृद्धि हुई है। तो वहीं आपको बता दें, कनाडा में इमिग्रेशन नियमों के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे भारतीय छात्रों की बंधी उम्मीदें, बड़े ग्रुप का मिल गया साथ। जी हां, कनाडा के प्रिंस एडवर्ड आईलैंड प्रांत में भारतीय छात्र और कामगार बीते दो महीनों से इमिग्रेशन नियमों के किए बदलावों का विरोध कर रहे हैं। नियमों के खिलाफ, इन नए नियमों के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे भारतीय छात्रों को कई बड़े ग्रुप का समर्थन मिला है। पीआईए नए नियमों के जरिए स्थायी निवास प्राप्त करने की आसान जगह के तौर पर अपनी प्रतिष्ठा को खत्म करने की कोशिश कर रहा है। इस प्रांत में आसानी से छात्रों को रहने की जगह मिलती रही है। लेकिन दोस्तों, आपको बड़ी खबर बता दें, मथुरा में निकाली गई भगवान जगन्नाथ जी की रथ यात्रा भक्तों में दिखा उत्साह। जी हां, उत्तर प्रदेश के मथुरा में इस्कॉन वृंदावन द्वारा भगवान जगन्नाथ की रथ यात्रा निकाली गई, जिसको लेकर जबरदस्त उत्साह दिखाई दिया। एक अधिकारी ने रविवार को यह जानकारी दी। जिला प्रशासन के एक अधिकारी ने बताया कि रविवार को मथुरा में एस्कॉन वृंदावन द्वारा निकाली गई भगवान जगन्नाथ जी की रथ यात्रा को लेकर लोगों में जबरदस्त उत्साह देखा गया है। ये यात्रा मथुरा के प्रमुख मार्गों से होकर गुजरी। जिलाधिकारी शैलेंद्र सिंह ने बताया कि रथ यात्रा के दौरान किसी अप्रिय घटना की सूचना नहीं मिली है। साथ ही साथ बता दें, आज अलीगढ़ और हाथरस आ रहे हैं सांसद चंद्रशेखर आजाद, पीड़ित परिवारों से करेंगे मुलाकात। दरअसल वर्ग विशेष में गहरी पैठ रखने वाले भोले बाबा उर्फ सूरजपाल के सत्संग में हुए हादसे के बाद सियासी दस्तक जारी है। हालांकि मामले में बसपा अध्यक्ष मायावती ने बाबा के विरोध में बयान दिया है। बयान के बाद आजाद समाज पार्टी अध्यक्ष समाजी सांसद चंद्रशेखर आजाद का आना तय हो गया है। वो 8 जुलाई को आएंगे। आजाद समाज पार्टी के जिला अध्यक्ष पवन कुमार आजाद की ओर से जारी कार्यक्रम के अनुसार आज वो अलीगढ़ और हाथरस आ रहे हैं। तो वहीं दोस्तों बता दें, हाथरस भगदड़ कांड को लेकर राहुल गांधी ने लिखी सीएम Yogi आदित्यनाथ जी को चिट्ठी, मुआवजा राशि बढ़ाने की कर दी मांग। जी हां, loksabha में नेता प्रतिपक्ष राहुल गांधी ने हाथरस भगदड़ कांड को लेकर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री Yogi आदित्यनाथ जी को चिट्ठी लिखी है। उन्होंने अपने पत्र के माध्यम से मुआवजे की राशि बढ़ाने की मांग की है। उन्होंने खुद एक्स पर एक पोस्ट के जरिए इसकी जानकारी दी है। राहुल गांधी लिखते हैं कि हाथरस में भगदड़ हादसे से प्रभावित पीड़ित परिवारों से मुलाकात कर उनका दुख महसूस कर और समस्याएं जानकर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री Yogi आदित्यनाथ को पत्र के माध्यम से उनसे अवगत कराया है। तो वहीं बता दें, बजट की सभी योजनाएं स्थायी, रक्षाबंधन पर बहनों को उपहार, उद्धव के तंज पर सीएम शिंदे का बड़ा पलटवार। बता दें, महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने रविवार को कहा कि राज्य के हालिया बजट में घोषित 3 मुफ्त सिलेंडर और महिलाओं के मासिक सहायता सहित सभी योजनाएं स्थायी हैं। उन्होंने कहा कि इन योजनाओं के लिए प्रावधान किए गए हैं। इससे पहले शिवसेना बोले तो यूबीटी वाली शिवसेना प्रमुख उद्धव ठाकरे राज्य सरकार पर विधानसभा चुनाव से पहले मुख्यमंत्री मांझी लड़की बहन योजना के जरिए महिला मतदाताओं को लुभाने का आरोप लगाया। उन्होंने दावा किया था कि यह योजना 2 साल से 3 महीने के भीतर बंद हो जाएगी। दोस्तों तो वहीं बता दें, तमिलनाडु में कानून व्यवस्था चौपट, सीबीआई करे हत्या की जांच, स्टालिन सरकार पर भड़की मायावती। दरअसल बहुजन समाज पार्टी बीएसपी सुप्रीमो मायावती ने उनकी पार्टी की तमिलनाडु इकाई के अध्यक्ष के आर्मस्ट्रांग की हत्या की सीबीआई जांच कराए जाने की बात कही है। रविवार को मांग की है। आर्मस्ट्रांग की शुक्रवार को यहां हत्या कर दी गई थी। मायावती ने दावा किया कि इस मामले में अब तक गिरफ्तार किए गए लोग असल अपराधी नहीं है और उन्होंने मुख्यमंत्री एम के स्टालिन ने इस मामले की जांच केंद्रीय एजेंसी को सौंपने का आग्रह किया ताकि न्याय मिल सके। जी हाँ दोस्तों, तो वहीं आपको बता दें, एक बार फिर से सस्ता हुआ है एलपीजी सिलेंडर, अब इतने रुपए में खरीदे। दरअसल कमर्शियल एलपीजी गैस सिलेंडर आज तीस रुपए से इकतीस रुपए गिर गया और ये कटौती व्यावसायिक गैस उपभोक्ताओं के लिए बड़ी राहत है। ऐसे में अगर आप इन सिलेंडरों को खरीदने की सोच रहे हैं तो नई कीमतों की जांच जरूर कर लें ताकि आप ज्यादा से ज्यादा खर्च ना करें। कमर्शियल एलपीजी गैस सिलेंडर आज तीस रुपए से इकतीस रुपए गिर गया। ये कटौती व्यावसायिक गैस उपभोक्ताओं के लिए बड़ी राहत है। ऐसे में अगर आप इन सिलेंडरों को खरीदना की सोच रहे हैं तो नई कीमतों की जांच जरूर कर लें ताकि आप ज्यादा खर्च ना करें। तो वहीं दोस्तों, ये थी अभी की सारी बड़ी खबरें। आपको हमारी खबर कैसी लगी? आशा करता हूँ बहुत अच्छी लगी होगी। थोड़ी भी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के comment में जय हिंद कहना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलता अगली बड़ी खबर में। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।